मैं आप लोगों मीडिया फेटर्निती का शुकर गुजार हूँ कि हर वक्त ये पब्लिक ग्रिवेंसी जो होते हैं पब्लिक इशूस जो होते हैं उनको उजागर करने के लिए पेश पेश रहते हैं और आज जो ये प्रेस कांफरेंस होनी जा रही है जिन लोगों को हमने किया है उन लोगों का बहुत बहुत शुक्या और वान हना इस्ते इकबाल करते हैं तरफ से और सिवल स्ट्राइटी की तरफ से यहां पर हमारे डीडीसी मिंबर फ्रम हाय हमा सुनावरा खान साब यहां पर महमिन नम्रा हाजी महमिन नम्रा मीर साब इकबाल साब वार मेंब उनका बहुत बहुत शुक्रिया, बिगरती हुई सुर्थ हाल जो हमारे होस्टल की है, बदमनी को लेकर, हालत को लेकर, खस्तहाली को लेकर, हम आज मजबूर हो गए आपके सामय आने के लिए, क्योंकि बहुत पहले से हम इस मसले को उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आज तक हमारे जो हुकुमरान हैं, या हमारे जो कंसरल डिपार्टमेंट्स के आना अफसरान हैं, वो तस से मस नहीं हुए हैं, चूँकि हाला बिगरती जा रही है, यहां के हलस सर्विस्स की सबसे पहले मैं यहां के गाईनी सेक्शन जो है, उस बारे में आप से आगाई करूं, गाईनी सेक्शन में हमारे यहां पे डियू, एम्मेस डॉक्टर्स होते हैं, चूँकि डिस्पाइट के हमारे पास गाईनी कालजिस्स तक्रीबं पांच यहां पे मुझूद हैं, लेकि ए एक मिसालों है हमाँ की एक बच्ची जिसका एक्सप्छ है पर ऒबें तेसरा बच्च तका आप miracles स कोई डॉक्टर नहीं गया ऐ कहां पर थी डॉक्टर अपने क्लिनिक पर जब ज्यादा तर जो डॉक्टर साहबं यहां पर है उनका शिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है वह हमारे पेशन्स को फुरूम प्रवेट कुलियू कृम पर उनको देखते हैं देखने के बाद वो क्या कहते हैं जो फैसल्टी नहीं है आपर रेट में जाईए, नाइट अवर्स की बात कहूं, वहाँ पे किन लोगों को रखा जा रहा है, सिर्फ दो सो रुपए के अवर्स, वहाँ पे A&T स्कूल के बच्चे होते हैं, जो स्टूडन्स होते हैं, उनको रखा जाता है, और उनको सिर्फ दो सो रुपए दिये जा और बात ही जो एमपलाईज है, जो गाएर रहते हैं, तीसरी बात, यहां पे हमारा ब्लर बैंक है, ब्लर बैंक, दा बेस्ट ब्लर बैंक मैं कहूं कि नार्फ कश्मीर का, लेकिन उनको रेकारिमेंट्स है, कुछ चीज उनकी, लेकि उनकी तरफ को यी तवज़ा नहीं दे है हमारी दिमान है सबसे पहले यहां पे जो लॉबी सिस्टम है जिनको दस साल पंच साल आफ साल यहां पे ग्यूटी देते हुए हो गए है उनको कंपलीटली यहां से दिकाल दीजे कंपलीटल। होल और सिस्टम सुड़ बी वाहुड कंप्लीट बी उनको लाई की रिप्लेश्मेंट हम्हाँ करा लाईये कर्स्व 미ान से वह हमारे कमप्टर नाक्र भी है उनको लाई लाई ताकि यह宗ांपोंस्ट सुन। ये भी सुने को मिलता है कि कोई पेशन्ट उनसे कहता है कि आप अगर हमारी खातिरदारी नहीं करोगे तो हम बीशी साथ को फोन करेंगे वहां से क्या जवाब मिलता है जा बोलो यह नाइनसाफी है इस नाइनसाफी को रोकने के लिए हमें एक जुड़ हो जाना है आप लोग की बरता नहीं है और हमारा जो अइडियाफ फंड है वह उतिलाइज होता है किस पे क्वाटर की रिपेर्यमेंट की मुझे कली पता चला कि आठ लाग रुपे एक विट्वेर्यमेंट की करनी है जो उनके रिजाइड करें वह बाक्टर है परेमेडिकल साथ है या कोई डियेचो है या कीमो और सो गया है उसको विचारा हर्प्लेस हो गया है उसका कुछ नहीं रखा गया है हमें MS दर्जे का हमें कोई officer दे जीजे जो इसको चला सके यह एक बहुत बड़ा होस्टल बनने जा रहा है DNB स्टार्ट होने वाला है DNB Diplomate National Board इसका मतलब है कि बहुत बड़ा होस्टल बनने जा रहा है जिसकी अभी भी कोई requirement है लेकिन यह लोग pursue करने में नाकाम रहे हैं अगर यह pursue करते तो मुझे लग रहा है कि आज यहां पर वो डिपार्टमेंट वो DNB होस्टल चालू होँआ यहां पर बोर्ड चलाए गए हैं बहुत सारे बाक्सर से जिनकी वो दिग्रियां नहीं है वो उनकी उनकी डिग्रियां वहां पर नहीं है जो वो बोर्ड चला रहे हैं इसका मतलब हमारे patients को दोखे में रखा जाता हम चाहते हैं कि हमारा system यहां पर ठीर को और हमारा जो है सिर्फ और सिर्फ यह बेटर्मेंट इसमें आ जाएगी शरत यही कि complete रिशा पर होना चाहिए अगर ultimate भी देते हैं कि वो 15 दिन के अंदर अंदर इसका सजबाब करें इसको देखें जो हमारी demand है उस पे काम करें इसमें आपका क्या कुछ बिल्कुल आप मेरे आप मेरे अब भी पॉस्ट भी देखें होंगे देखें होंगे दूसरा कि आप भी मेरे आफिस में प्रेस कॉण्टरस में आप लोगों को ने शमुलियत की मैंने तक्रीम दो तीन मसले जो हमारे trade related है उनको उजागर किया है आप मेरे आपिस में आ जाई है या जिसको भी शक है वो communication एक communication जो हमने की है आज तक related to this trade तो मैं open हूँ और अगर मैं दिखा नहीं पड़ा तो मैं जुरुमदार सब्सक्राइब करता है कि इन्होंने एक पादलिक इश्यू जो है जो अवाम का इश्यू यहां है जो पिछले तहीं बीस सानों पचीस सानों से चल रहा है यहां यह कुपाड़ा का हस्वतार कि इस पर इन्हों उन्हें गान दिया और उसमें शुमूलेट के इनका भी शुक्रिया अदा करता है रही बात यहां हमारे कुपाड़ा भी जो हस्प्ताल है इसकी फैसल्टीज की हम तनकीद ब्राइट तनकीद नहीं करेंगे बैकि जो गोर्मनें ने किया उसका शुक्रिया भी अदा करना हम बनी हुई है उसके लिए भी शुक्र बुजा रहे हैं लेकिन प्राब्लिम कहां खड़ा है यह आज की प्राब्लिम नहीं है जब तक मेरे अंदाजा है यह आज की प्राब्लिम नहीं है बलकि यह पिछले तीर साल उसे चल रही थी लेकिन आज हमें अफसूस एक चीज़ का है मैं सच बता हुए कुछ बहुत पहले पहले आज से सियासी अप्रोज होता है यहां से हटाना है मैं डाक्टर को यहां से ली हटाना है आज 30 साल 25 साल 18 साल 20 साल के जो लेकिन वहां से कोई डाक्टर ऑखित्र ची leche fay मीडिकल आफिसर या वेमू या कोई डाक्टर आता है जो लोग वहां बैटे हैं इन लोगष ने को अंडर प्रशर करके रखा ऐसल बात में जब जाता है इसके ज़र तक पहुंचाएंगे असल बात वही है कि वहाँ फिर चलती किसी की नहीं है सब दाक्टर साहिवार है जो यहां बैटे है 15 सालों से 20 सालों से इन्हें एक सिस्टम गन यहां नंबर में आएगा इतने दिन लगेंगे आप कहीं प्रेट में जाओंगा पहले मुझे इतना किराया देना है इन्होंने टिक करके रखे हैं आपने यहां जो इनके प्रितलिके हैं वह उनको वहां नेते हैं और वहां उन्हें जबाखना बनाया है मुझे यह शर्म नहीं कहने में आती है जबाखना बनाएं यह शिर्फ इन्होंने चाको हाथ में रखें बस पाटते हैं लोगें को यहां मार्केट में दो तीन किलने के चल रहे हैं जरा आप लोग जाए वहां देखें कौन से फैसल्टी से है इस हस्ताल से ज्यादा जो फैसल हाशा है घुञां यह कि जो पर आ के लोग है यह वाटर एरिया यह टीन कि मिटर कि सराठि पर लोग बसने बहुए हैं इनके पास कोई सवारा नहीं है इस इनी कर लाते हैं यह कहां से 10-10-20-1000 रुप्या लाइए इंडाक्ट्रों की किल्मिकूपर फीज बरेंगे फिर आप रख कर लाइगे मेरे अपीन है इंडाक्ट्रों से कि खुडारा जो आपको मंसभ है यह बगवान का रूप है यह अल्ला का रूप है बगवान आप लोग नहीं ह शुकर गजार है आपने वहां फैसल्टी रखी है हम उसके लिए शुक्र हो शुक्रिया बोर में टिका करते हैं लेकिन जो वहां मामले है अच्छी साल से पहले पहले जो मामले है वहीं है जहां थे सुनावला साब अगर हम बात करें आप पब्लिक रेसल फ्यू में आया है अगर मेरे रिजाइन से इस हस्टाल के यहां आप लोगों के हालात यहां के गरीवों के हालात सुदर जाएंगे तो मैं आप लोगों को उसके साथ वादा करता है अभी कागजला मैं अभी रिजाइन कर दूँगा हमारी कोशिश है हमारी कोशिश है हम कोशिश करते हैं और करते भी रहेंगे जितने मुम्किन हो सके उतना हम लोगों की आवाज लोगों की मुश्किलात आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उम्मेद है उम्मेद उपर तो दिन्या खड़ा है हमें उम्मेद है हम कोशिश कर रहे हैं डीजी सी फोर्म जो है कुपाड़ा का हम कोशिश कर रहे हैं कि हम LG साथ से मिलेंगे और M जो मामला था अवानी सथा के जो मामला था यहां से उबारेंगे